Hello divine souls, welcome and welcome back to my channel. मैं हूं आप लोगों की tarot reader and astrologer Aditi Bharati. आज मैं यहां पर आप लोगों के लिए चेक करने वाली हूं कि कौन होने वाले हैं आपके डिस्टाइंड लवर, और साथ में देखेंगे कब तक आप लोग मिलने वाले हो, कब तक आप अपने डिस्टाइंड लवर से मिलने वाले हो, ऑलरेडी मिल चुके हो या आने वाले टाइम में मिलने वाले हो, ये सब कुछ मैं यहाँ पर चेक करने वाली हूँ। तो आज की रीडिंग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक पर होने वाली है, और अगर आप इसी टॉपिक पर अपने लिए पर्सनल रीडिंग्स चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहाँ पर लिंक दिए गए हैं, आप वहाँ से अपनी पर्सनल रीडिंग्स बुक कर सकते हो। ओके, तो चलिए रीडिंग को अभी स्टार्ट करते हैं। ये एक टाइमलेस रीडिंग है और ऑल साइंस के लिए है और जनरल है, तो जितना resonate करती है लीजिए, बाकी को आप इग्नोर कर दीजिए। Now let's check कौन होने वाले हैं आपके डिस्टाइंड लवर। सबसे पहले है four of pentacles, four of cups, number four and four. Four number important हो सकती है इनके लिए, अप्रैल मंथ इम्पॉर्टेंट हो सकता है। Ten of cups, wow wow, two of cups की एनर्जी है, सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स। तो आपके जो यहाँ से है the hanged man, ten of pentacles, आपके जो डिस्टाइंड लवर होंगे ना, ये आपसे बहुत ज़्यादा सिमिलर होंगे, आप जैसे ही होंगे, आप दोनों में सिमिलरिटीज़ बहुत ज़्यादा होने वाली है। यहाँ पर मुझे बहुत सारे कपल वाली एनर्जी शो हो रही है, लव बर्ड्स यहाँ पर शो हो रहे हैं। आप दोनों बहुत हद तक सिमिलर होंगे, आप दोनों की साइन सेम हो सकती है, सन साइन मून साइन यहाँ पर सेम हो सकती है, आप दोनों की बर्थ डेट सेम हो सकती है, दोनों ही नंबर फोर बॉर्न हो सकते हो, नंबर टेन बॉर्न हो सकते हो, टू बॉर्न हो सकते हो, नंबर टेन या one, nineteen, twenty eight, six born भी आप लोग हो सकते हो। ओके, या फिर आप दोनों के ही बर्थ मंथ यहाँ पर अप्रैल हो सकती है, जनवरी हो सकती है, अक्टूबर हो सकती है, और यहाँ पर नवंबर भी दिखाया जा रहा है, फरवरी भी दिखाया जा रहा है, और यहाँ पर आप लोगों के लिए जून भी है, तो आप दोनों सेम मंथ के भी हो सकते हो, से, सेम डेट भी आप लोगों की हो सकती है। ओके, आपके डेस्टाइन लवर के यहाँ पर जो मुझे शो हो रहे हैं ना, आपके डेस्टाइन जो लवर होंगे ना, ये फाइनेंशियली अबंडेंट होंगे। ओके, फाइनेंशियली अबंडेंट होंगे। इनकी एक अच्छी, जब आप इनसे मिले मिलोगे या जब आप दोनों कमिटेड रिलेशनशिप में जाओगे ना, तब आप इनके बारे में जब जानना स्टार्ट करोगे, आप ऐसा देख पाएंगे कि ये इनकी एक बहुत अच्छी सेविंग्स है, ये फाइनेंशियली बहुत अच्छे से सेटल्ड ऑलरेडी है। ओके, और ये ना शो ऑफ नहीं करते होंगे। ओके, ऐसी नेचर इनकी बिल्कुल भी नहीं होगी कि फाइनेंशियली ये शो ऑफ करे, दूसरों को दिखाए। जो इनके पास है वो है। ये थोड़े प्रोटेक्टिव नेचर के हो सकते हैं, थोड़ा हाइड ये कर सकते हैं अपनी फाइनेंशियल जो भी इनकी स्टेटस होगी ना, उसको थोड़ा ये हाइड करेंगे, शो ऑफ तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ओके, यहाँ पर हो सकता है ये बहुत सेटिस्फाइड पर्सन होंगे। इनके पास जो है ये इन्हीं में एक संतुष्टि रखना, उन्हीं में खुश रहना, जितना ज़रूरत है उतना ही एक्सपेंस करना, ऐसी इनकी नेचर हो सकती है। जितना ज़रूरत है उतना करना, आ, मतलब ये एक थोड़े से मुझे लग रहा है कि योगी टाइप के होंगे, जो लोग अपने लाइफ को लेकर ना एक अननेसेसरी एक्सपेरिमेंट करना या आ, बहुत ज़्यादा एक एक्सप्लोरिंग नेचर के यहाँ पर ये शो नहीं हो रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा अपने आप को लिमिट में रखते हैं, एक बाउंड्रीज में अपने आप को रखने वाले पर्सन होंगे। और यहाँ पर नंबर फोर का इम्पैक्ट बहुत स्ट्रॉन्ग है इनके लाइफ में। और इन्होंने अपनी लाइफ में स्ट्रगल बहुत देखी है। स्ट्रगल मतलब इन्होंने अपनी लाइफ में फेलियर बहुत ज़्यादा फेस की है। हो सकता है कि इनके काम बहुत बिगड़ते हो, कोई काम ईजीली नहीं होने वाली है इनके लाइफ में, ऐसा ये फेस करते हैं। एक स्टक एनर्जी इनके लाइफ में होने वाली है और आप भी इसको फील कर पाएंगे कि इनके कोई भी काम सही से नहीं होते हैं, सब काम में रुकावट आती है, बाद में हो ज़रूर जाता है, लेकिन ये बहुत फाइट करते हुए ही अपने लाइफ में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो शो हो रहे हैं, आपके जो डिस्टाइन लवर होंगे ना, ये अपनी फैमिली से बहुत स्ट्रांगली अटैचमेंट रखते होंगे। ओके, स्पेशली अपनी मदर के साथ इनकी कनेक्शन बहुत स्ट्रांग होगी। ये अपनी फैमिली के आगे किसी और की नहीं सुन सकते हैं, स्पेशली अपनी मदर की। ओके, मदर के साथ इनकी कनेक्शन स्ट्रांग हो सकती है। और यहाँ पर ना इनके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी होंगे, फैमिली के कोई बिग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगे, होने वाले हैं। अगर आप किसी फीमेल पार्टनर के लिए देख रहे हो, मेल पार्टनर के लिए देख रहे हो, किसी के लिए भी देख रहे हो, ये पर्सन इंडिपेंडेंट होंगे और साथ में इनके ऊपर ना फैमिली के रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगे कि घर के ये काम करवाने हैं, घर बनाना है, ये करना है, आ, घर में अगर कुछ इन इनसे छोटे अगर कोई है तो उनको पढ़ाना है, तो इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगे फैमिली के। और इनके लिए इनको कोई दुख ऐसा नहीं है कि ये दुखी है, इनके ऊपर इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, ये उनको बखूबी निभाते भी होंगे और ये इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होंगे ना, तो इस वजह से इनके नाम भी होंगे, फैमिली वाले भी इनको पसंद करने वाले हैं।
और यहाँ पर जो शो हो रहे हैं इनका हो सकता है एक ड्रीम हो, ड्रीम हाउस इनकी हो, इनकी मैरिड लाइफ अच्छी हो, तो फैमिली से बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन यहाँ पर दिखाया जा रहा है। और आफ्टर मैरिज इनकी ड्रीम भी होगी कि इनकी बहुत अच्छी मैरिड लाइफ हो, इनकी फैमिली के साथ अच्छी कनेक्शन रहे और इनकी जो स्पाउस होंगे, मतलब आपके जो डेस्टाइंड लवर है, ये ऐसा ड्रीम देखते होंगे कि इनके स्पाउस के साथ इनकी एक हैप्पी फैमिली हो। ओके, और इमोशनल कनेक्शन, ये पर्सन इमोशनल बहुत ज़्यादा है, प्रैक्टिकल भी है लेकिन अंदर से इमोशनल बहुत ज़्यादा है। कुछ लोग होते हैं प्रैक्टिकल होते हैं लेकिन स्ट्रांगली इमोशनली अटैच्ड हो जाते हैं दूसरों से। आपके पर्सन ऐसे कैटेगरी में आएंगे कि अपनी लाइफ को लेकर प्रैक्टिकल माइंडसेट रखते हैं, अपने लाइफ में ग्रो कर रहे हैं, फाइनेंशियल लाइफ में इनका फोकस है, इमोशन शो नहीं करते हैं लेकिन डीपली इमोशनल है। ओके, कनेक्टेड हो जाते हैं, एम्पैथेटिक बहुत ज़्यादा होंगे ये पर्सन। और यहाँ पर जो शो हो रहे हैं इनकी फैमिली लाइफ अच्छी रहेगी। और साथ में यहाँ पर ये पर्सन जो मैं पहले भी कह रही थी कि आपके साथ स्ट्रांगली कनेक्टेड होंगे, आप दोनों बहुत हद तक सिमिलर होंगे और यहाँ पर ना आप दोनों की लाइफ बहुत हद तक सिमिलर ही होगी। यहाँ पर आप दोनों यहाँ पर जो शो हो रहे हैं कि एक दूसरे को मिरर करते होंगे। तो कुछ लोग यहाँ पर ट्विन सोल्स हो सकते हैं, कुछ लोग, ज़्यादातर लोग अपनी सोलमेट से मीट करने वाले हैं। ज़्यादातर लोगों की लाइफ में अपनी सोलमेट है, अपने डेस्टाइंड लवर के रूप में अपनी सोलमेट को आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हो। ओके, और ये ना अपनी लाइफ में एक टफ टाइम में आपसे मिलेंगे। ये जब आपके लाइफ में आएंगे ना तो इनके लाइफ में या फिर आपके लाइफ में भी हो सकता है स्ट्रगल फेज चल रहे हो। ओके, और बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करके आप लोग मिलो। ट्रैवलिंग के टाइम में भी आप लोग मिल सकते हो, ये भी पॉसिबिलिटीज़ है। ट्रैवलिंग के टाइम में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, रेन से कनेक्टेड हो सकता है, वाटर से बहुत ज़्यादा कनेक्शन यहाँ पर शो हो रहे हैं। यस, आपके पर्सन वाटर से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होंगे। जब आप लोग मिलो ना तो कोई नदी किनारे या बीच पर आप लोग मिल सकते हो और रेनी डे हो सकता है वो, फुल मून भी हो सकता है उस दिन में, फुल मून हो सकता है, हाँ स्ट्रांगली चांसेस है फुल मून है। या फिर बारिश के बाद जो रेनबो होती है ना वो यहाँ पर हो सकती है कि उस टाइम पर आप लोग मिलो। अगेन एंड अगेन यहाँ पर जून मंथ शो हो रहे हैं, जून जुलाई में हो सकता है आप लोग मिलो बारिश के टाइम में और एक बहुत अच्छी वेदर में आप लोग मिलोगे। ट्रैवल के टाइम में हो सकता है या फिर आ, आपके एरिया में भी हो सकता है कि आप लोग मिलो। ये पर्सन किसी काम में आ सकते हैं आपके एरिया में ट्रैवल करते हुए, ट्रैवलिंग से कनेक्शन यहाँ पर शो हो रहे हैं। ओके, और आपके जो डिस्टाइंड पार्टनर होंगे ना एवेकन होंगे, एवेकनिंग फेज से गुजरे होंगे। आप भी एवेकन हो, आप भी एवेकनिंग फेज से गुजरे हो, तो दोनों का एक बैलेंस रहेगा। सोलमेट के साथ रहना मतलब आप दोनों ही स्पिरिचुअल होंगे, आपके पर्सन भी यहाँ पर स्पिरिचुअल होंगे। और जो मैंने कहा है आफ्टर मैरिज भी आप लोगों की लाइफ में अबंडेंस होगी। आफ्टर मैरिज आप लोगों की लाइफ में ढेर सारी अबंडेंस होंगी। फाइनेंशियल लाइफ में आप आप लोग बहुत ज़्यादा लकी हो, फाइनेंशियली कभी भी कमी नहीं होंगी। आपके जो डिस्टाइंड लवर है ये भी बहुत लकी होंगे।
बिजनेस फील्ड इनका हो सकता है। इन्वेस्टर मुझे स्ट्रांगली शो हो रहे हैं। स्टॉक इन्वेस्टमेंट, क्रिप्टो करेंसी, इनमें हो सकते हैं आपके पर्सन। uh, कुछ लोगों के लिए इनका खुद का कोई बिजनेस हो सकता है और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर ये टीचिंग प्रोफेशन से भी जुड़े हुए हो सकते हैं। कोई भी फील्ड में टीचर हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ स्कूल में टीचर ऐसा नहीं है, गाइडर, मेंटर, टीचर किसी भी फील्ड में यूट्यूब पर हो सकते हैं, कोई और प्लेटफॉर्म पर हो सकता है, स्कूल का टीचर हो सकता है, कहीं पर भी टीचिंग से जुड़ा हुआ इनकी प्रोफेशन हो सकती है। ट्रैवलिंग से जुड़े हुए भी हो सकते हैं, ऐसे काम से जुड़े हुए होंगे ना जहाँ पर इनको ट्रैवल करनी पड़ती है। ओके, ये भी पॉसिबिलिटीज़ बन रही है। चलिए और देख लेते हैं, मैंने डेक को उल्टा पकड़ा है। सेक्सुअलिटी, तो फिजिकली भी आप दोनों एक दूसरे के साथ स्ट्रांगली कनेक्टेड होंगे, दोनों एक दूसरे के टुवर्ड्स अट्रैक्टेड होंगे। ओके, केमिस्ट्री बहुत स्ट्रांग होगी आप दोनों में, कंपेटेबिलिटी बहुत स्ट्रांग होगी आप दोनों में। मैंने कहा ना आप दोनों सिमिलर टाइप के होंगे, आप दोनों की लाइफ के पैटर्न एक जैसी होने वाली है, आप दोनों यहाँ पर एक जैसे ड्रीम देखते होंगे, आप दोनों की लाइफ के जो गोल्स है वो एक जैसे होंगे, एक दूसरे को आप लोग ना कंप्लीट करने वाले हो, कंप्लीमेंट करने वाले हो, यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाया जा रहा है। ओके, सपोर्टिव होंगे आपके पर्सन। मैच्योर, यहाँ पर मैच्योर ये स्पिरिचुअल लेवल पर भी हो सकते हैं, और जो मैंने कहा ना रिस्पॉन्सिबल होंगे अपनी लाइफ में, आ, और इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत सारी होगी, तो ये मैच्योर बहुत ज़्यादा होंगे। और टीचिंग से इनके जुड़े हुए काम हो सकते हैं, राइटर हो सकते हैं आपके पर्सन, ये यहाँ पर चांसेस शो हो रहे हैं। और एक डिवाइन ब्लेसिंग्स इनके साथ हमेशा होने वाली है, डिवाइन से ये कनेक्टेड होंगे, डिवाइन पर सरेंडर इनका होगा, स्पिरिचुअल होंगे आपके पर्सन। ओके, और आप दोनों की ना स्ट्रांगली यहाँ पर शो हो रहे हैं कि सोल कनेक्शन होने वाली है स्ट्रांगली, बार बार साइंस मिल रहे हैं। और थोड़ा देख लेते हैं, नंबर टेन बार बार आ रहा है यहाँ पर, नंबर टेन डेस्टिनी मिलवाएगी, डेस्टाइन ये जब पार्टनर है, डेस्टाइन जब लवर है, डेस्टिनी ही मिलवाएगी। सडनली मिलो, जब आप इनके लिए वेट ना करो, जब आप सोचो ही ना ऐसे पर्सन के लिए, तब ये सडनली मिल सकता है। आप अपनी फाइनेंशियल लाइफ में फोकस करो, अपनी करियर में फोकस करो, तब ये पर्सन सडनली आपको मिल सकता है। वर्क पर्पस में भी आप लोग मिल सकते हो। और ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा चाहने वाले हैं, बहुत ज़्यादा। ओके, आप इतना सोच भी नहीं पाओगे कि इतना लव आपकी डेस्टिनी में लिखे गए हैं, इतना ज़्यादा ये प्यार करने वाले होंगे आपको। लव लाइफ में आप लोग बहुत लकी हो।
Happy family, again family की एनर्जी है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी पर्सन जो है फैमिली को साथ में लेकर आगे बढ़ने वाले पर्सन होंगे। Again number 4, uh, strongly again rainbow की एनर्जी है, बीच की एनर्जी है। तो जो जो मैंने कहा है वही कुछ निकल कर आया है। बीच पर मीटिंग हो सकती है, रेनबो दिखाई दे सकती है, बारिश के बाद ही मिल सकते हो या बारिश के टाइम में मिल सकते हो। जून हो सकता है आप लोगों के, अ, मिलने का जो टाइम है वो जून हो सकता है, जुलाई हो सकता है। ओके, और ये पर्सन फैमिली से बहुत कनेक्टेड होंगे। इनकी ड्रीम ही होगी कि इनकी फैमिली बहुत अच्छी हो, फैमिली लाइफ हो इनकी अच्छी, पीसफुल एनवायरनमेंट में ये रहना पसंद करेंगे। ट्रैवल के इनके बहुत ज़्यादा शौक हो सकते हैं और बहुत काम पर्सन होंगे, अंडरस्टैंडिंग पर्सन होंगे, एडजस्टमेंट करते होंगे। लवली लवली एनर्जी है यहाँ पर। आप लोगों के जो डिस्टाइन लवर होंगे ना, बहुत लविंग एनर्जी है इनकी। अगेन नंबर 6, मैंने कहा ना ये अपनी लाइफ में खुद चाहे कितनी भी स्ट्रगल क्यों ना हो, ये खुद अपने रास्ते बनाते होंगे, पॉसिबिलिटीज़ ये फाइंड कर लेते होंगे अपनी लाइफ में। और इन्होंने बहुत रास्ते, बहुत से डोर नॉक किए हैं, तब जाकर इन्होंने अपने लाइफ में अपने कुछ गोल्स को अचीव की है। बहुत स्ट्रगल रही होगी पास्ट के टाइम में इनके लाइफ में, आप इनको पूछ सकते हो। यस, पास्ट के टाइम में इनके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल रहा है। बहुत स्ट्रगल से बाहर निकलने के बाद ये अपनी लाइफ में इसको गेट करेंगे। Romantic partner, okay, ultimate love इसको ये गेट करने वाले हैं। ओके, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल के बाद आप दोनों मिलने वाले हो और ये भी अपने लाइफ में बहुत स्ट्रगल करते हुए आगे बढ़े बढ़े होंगे, कुछ अचीव किया होगा। ओके, 3 6 एंजल नंबर आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिखता है, 3 6 angel number, triple two angel number. Okay, तो ये पर्सन अपनी लाइफ में गो गेटर होने वाले हैं, जो मान लेंगे उसको अचीव कर लेंगे, लेकिन बहुत अग्रेसिव, बहुत ज़्यादा ये, अ, बात करने वाले, बहुत ज़्यादा, अ, सोशलाइजिंग करने वाले पर्सन नहीं होंगे। थोड़ा अपनी एनर्जी के साथ कनेक्टेड पर्सन होने वाले हैं। जितना ये करते होंगे ना अपनी, अ, पर्पस से करते होंगे, पर्पस मतलब अपने काम के पर्पस में, अपनी, अ, खुद के करियर के लिए करते होंगे, लेकिन ये फैमिली लविंग पर्सन होंगे और फैमिली के साथ कनेक्टेड रहना और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी पार्टनर के साथ टाइम स्पेंड करना ज़्यादा पसंद करते होंगे। ओके, अभी थोड़ा डिटेल्स में देख लेते हैं कब मिलने वाले हो आप लोग। पेज ऑफ पेंटिकल्स, बहुत जल्द ये पर्सन बहुत जल्द आपसे मिलने वाले हैं। कोई फाइनेंशियल ऑफर आ सकती है। दोनों अलग-अलग डेक से सेम कार्ड, टाइम आ चुकी है, व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है, तो ये पर्सन बहुत जल्द आपसे मिलने वाले हैं। कुछ लोगों के लिए आप लोग ऑलरेडी मिल चुके हो इस पर्सन से, ये आपके डेस्टिनी में है। ये कार्ड सडनली जंप किया है, तो कुछ लोगों के लिए ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन है। आ, आपके पर्सन के साथ आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी हो सकती है और किसी मैरिज सेरेमनी में भी आप लोग मिल सकते हो, या एक ट्रांसफॉर्मेशन फेज़ आपकी लाइफ में चल रही होगी और तब आप इनसे मिलोगे। ओके, ट्रैवल के टाइम पर मिल सकते हो, कुछ चेंजेस हो रहे होंगे आपकी लाइफ में, आपके प्रोफेशन में, आपके करियर में हो सकता है। आप आप कॉलेज से काम में जा रहे हो, मतलब वर्क लाइफ में आप एंटर कर रहे हो, तब ये आपसे मिले। कुछ चेंजेस के टाइम में आपको मिलेंगे ये पर्सन। अप्रैल यहाँ पर अगेन नंबर फोर है। नंबर फोर के साथ आप लोग बहुत स्ट्रांगली कनेक्टेड हो, नंबर फोर एंड टेन के साथ। टेन मतलब वन नंबर, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हो आप लोग इससे। ऑलरेडी ये पर्सन को अगर आप जानते हो तो आप मिलवा ही पा रहे हो, क्योंकि कुछ लोगों के लिए ऑलरेडी आप मिल चुके हो इस पर्सन से। ओके, तो ये है आपके डेस्टाइन लवर। एक और कार्ड, लास्ट कार्ड आप लोगों के लिए मैं देखना चाहूँगी। चलिए, <laughs> oh my God, again number four, again number four, six, यही सारे नंबर्स आ रहे हैं। तो जब आप इनसे मिलोगे ना तो हो सकता है इनके लाइफ में ये थोड़े वरिड होंगे किसी बातों को लेकर। आप इनको कोई गाइडेंस दो, ये हो सकता है, और आप आप दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हुए मिलोगे, ये भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकते होंगे। मतलब कोई एक पर्सन दूसरे को हेल्प कर रहा है, बहुत स्ट्रांगली पॉसिबिलिटीज़ है। Okay, triple four angel number भी बहुत ज़्यादा देखते होंगे आप लोग, और टेन टेन एंजल नंबर भी देख रहे होंगे, इलेवन इलेवन भी हो सकता है आप लोग देख रहे होंगे, ट्रिपल सिक्स भी कुछ लोगों को दिख सकता है जब आप लोग मिल रहे होंगे। ओके, और अगेन ट्रैवल के टाइम में आप लोग मिल सकते हो, वाटर के साथ कनेक्टेड होने वाले हो, और ऐसी जगह पर मिलोगे जहाँ पर आसपास कोई वाटर के सोर्स हो या रेनी डे हो, बहुत स्ट्रांगली पॉसिबिलिटीज़ है। ओके, तो यही है गाइस आप लोगों के लिए रीडिंग। आई होप कि आप लोगों के साथ रेजोनेट करी है, आप लोगों को इससे गाइडेंस मिली है। तो अगर आप कनेक्ट कर पाए हो तो ज़रूर से मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.